तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। कहानी का सिलसिला लगातार जारी है और आप लोगों की डिमांड और फरमाइश पे अब कहानियां नई नई हैं और जो पहले हमेशा सुनाया करता था, कोशिश वही है कि वैसी ही कहानी जारी रहे। बहुत सारे crime Tak फैमिली मेंबर ने लिखा, एक तो Bihar में चुनाव है, एक ऐसा इंसिडेंट जो एक वक्त देश में सुर्खियां बटोर रहा था, एक ऐसा केस जिसने ये बताया कि कई बार ताकतवर लोग भी कितने कमजोर हो सकते हैं। अपने देश में अगर नेताओं और सरकार को छोड़ दें तो कहते हैं कि जो दूसरा सबसे पावरफुल और ताकतवर शख्स होता है वो है ब्यूरोक्रेट्स, अफसर, सरकारी अफसर। कायदे से सरकारें आती हैं जाती हैं, नेता बदलते रहते हैं, MLA, MP, minister, prime minister, chief minister, ये सब जनता चुनती है, आते हैं चले जाते हैं। लेकिन जो सरकारी अफसर होते हैं वो अपनी कुर्सियों पर होते हैं। हाँ, कुर्सियां बदलती रहती हैं उनकी, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट। कई बार ऐसा भी होता है, कई बार क्या ज़्यादातर, कि हर नई सरकार अपने हिसाब से अपने मन पसंदीदा अफसरों को तैनाती देती है, उन्हें कहाँ कहाँ ले जाकर बैठाती है, किसी को ऊपर कर देती है, किसी को नीचे कर दिया जाता है, किसी को शंट कर दिया जाता है। ये सिर्फ अफसरों में नहीं, पुलिस डिपार्टमेंट में भी ये बहुत आम है कि एक नई सरकार आती है तो कौन डीजीपी होगा, कौन एडिशनल डीजीपी होगा, कौन एसएसपी किस डिस्ट्रिक्ट का होगा। ये सारी चीज़ें भी सरकार की पसंद और नापसंद पर डिपेंड करता है, जो कि बहुत गलत है। कायदे से काबिलियत और ईमानदारी के हिसाब से ही पोस्टिंग होनी चाहिए और उस जगह पे जो शख्स लगता है कि सही है उसको ही वो कुर्सी मिलनी चाहिए। लेकिन कहने से कुछ नहीं होता। ये कड़वा सच है कि हमारे देश में नेता अपने मनपसंद अफसरों को ही तैनाती देते हैं। तो दो सबसे ताकतवर लोग होते हैं, एक सरकार, दूसरा ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेट्स जो सरकार चलाते हैं। हर पार्टी जो सत्ता में आती है अपने अपने हिसाब से उनकी अपनी नीतियां होती हैं, पॉलिसीज होती हैं, लेकिन उनको लागू करने का जो काम होता है, जो जिम्मेदारी होती है, वो असल में ब्यूरोक्रेट्स की होती है। कई ऐसे नेता हुए जो कहते हैं कि बड़ा अच्छा उन्होंने ब्यूरोक्रेसी को हैंडल किया। तो एक कामयाब सरकार की निशानी भी ये है कि वो अपने अफसरों को, अपने ब्यूरोक्रेट्स को किस तरीके से हैंडल करती है, उनसे कैसे काम निकलवाती है। आज की कहानी इन दो ताकतवर लोगों के बीच की कहानी है। ये कहानी Bihar की है, एक IAS अफसर की है। एक IAS अफसर अपने आप में ताकतवर, लेकिन उस IAS अफसर की पत्नी के साथ एक नेता का बेटा RAPE करता है, लगातार RAPE करता है, न सिर्फ उनकी पत्नी के साथ बल्कि उस IAS अफसर की मां के साथ, भतीजी के साथ, घर में काम करने वाली दो नौकरानियों के साथ। और ये सारी चीजें दो साल तक दबी रहती हैं। IAS अफसर को भी इस सच्चाई के बाद में पता चलता है, उसके बावजूद कुछ नहीं होता।
क्योंकि यहाँ पे नेता ज़्यादा ताकतवर थे। कहानी Bihar के चर्चित CHAMPA BISWAS कांड की है। CHAMPA BISWAS IAS अफसर Bihar के बीबी विश्वास, उनकी पत्नी। इस कहानी में बहुत सारी चीज़ें हुई। एक ताकतवर नेता का परिवार, एक IAS अफसर की पत्नी, पत्नी के ऊपर RAPE का केस, POLICE में जाकर कंप्लेंट करना, लेकिन POLICE फाइल को दबा देती है। और फिर कैसे एक गवर्नर के पास जब लेटर लिखा जाता है, उसके बाद ये मामला खुलता है, फिर मीडिया में आता है और फिर क्या कुछ होता है। तो पेश है पूरी कहानी CHAMPA BISWAS RAPE कांड। 18 जुलाई 1990 को बीबी विश्वास, जो एक IAS अफसर थे, उनकी शादी CHAMPA BISWAS से होती है। उसके बाद इन्हें Bihar में पोस्टिंग मिलती है और Bihar में 2 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को बीबी विश्वास अपनी पत्नी CHAMPA BISWAS के साथ पटना के बेली रोड पर एक सरकारी क्वार्टर में शिफ्ट हो जाती हैं। उस वक्त जो IAS अधिकारी थे बीबी विश्वास, 1982 बैच के, ये Bihar में समाज कल्याण विभाग में सेक्रेटरी थे और इसी समाज कल्याण विभाग के बोर्ड की चेयरमैन थी RJD के एक ताकतवर नेता जिनका नाम था हेमलता यादव। तो जिस बोर्ड, समाज कल्याण बोर्ड के सेक्रेटरी थे मिस्टर बीबी विश्वास, उसकी चेयरमैन थी, चेयरमैन का पोस्ट जो होता है वो पॉलिटिकल है, हेमलता यादव, विधायक, RJD की नेता। इनका सरकारी घर और बीबी विश्वास का सरकारी घर पटना के बेली रोड पे लगभग बिल्कुल पड़ोस में था, एक दूसरे से सटा हुआ। ये मामला तूल तब पकड़ता है और सुर्खियों में तब आता है जब 1997 में CHAMPA BISWAS की तरफ से POLICE को एक रिटर्न कंप्लेंट दी जाती है, पटना POLICE को, और उसमें यह था कि जो हेमलता यादव है उनका एक बेटा है जिसका नाम है मृत्युंजय यादव, 27 साल उसकी उम्र। उन्होंने कहा कि वो लगातार 2 साल से उनके साथ RAPE कर रहा है। अब Bihar की एक नेता का बेटा और 2 साल से एक IAS अफसर की बीवी का RAPE कर रहा है, यह अपने आप में खबर दहलाने वाली है। लेकिन शिकायत देने के बावजूद कुछ नहीं होता, पटना POLICE कुछ नहीं करती, केस को दबा दिया जाता है, अलग-अलग प्रेशर आते हैं, दबाव आता है, लेकिन कहीं कुछ नहीं होता।
हार कर बीबी विश्वास और उनकी पत्नी CHAMPA BISWAS Bihar के उस वक्त के गवर्नर जो राज्यपाल थे सुंदर सिंह भंडारी, उनको कंप्लेंट देते हैं कि ऐसे ऐसे हम दो साल से एक नेता के बेटे के जुल्म को सह रहे हैं। न सिर्फ उनका बेटा बल्कि उस बेटे के दोस्तों ने भी RAPE किया और एक परिवार में एक एक करके कई औरतों का RAPE किया। इवन उस IAS अफसर की मां का RAPE किया, भतीजी का RAPE किया, दो मेड का किया। इतना ही नहीं, इस कंप्लेंट में यह भी था कि एक बार इसकी वजह से वो गर्भवती हुई, कोलकाता गई, अबॉर्शन कराया, फिर भी RAPE का सिलसिला जारी रहा। आप जुल्म की इंतहा देखिए तो उसके बाद उन्होंने अपनी नसबंदी करा ली ताकि कम से कम इस तकलीफ से निजात पा सके, क्योंकि RAPIST रुकेगा नहीं, RAPE करना छोड़ेगा नहीं, सरकार कुछ करेगी नहीं, POLICE अपने फर्ज निभाएगी नहीं, तो ऐसे में अपनी आवाज लेकर किस दरवाजे पर जाए। ये सोचकर एक परिवार और CHAMPA BISWAS नसबंदी तक करा लेती है। POLICE से हार कर पटना के राज्यपाल के पास ये परिवार पहुँचता है अपनी शिकायत लेकर। राज्यपाल सुंदर सिंह भंडारी इसे बहुत सीरियसली लेते हैं और होम मिनिस्ट्री को भेजते हैं और कहते हैं कि चूँकि मामला एक IAS अफसर का है, उसके परिवार का है और इतना संगीन इल्जाम है, इसकी जाँच होनी चाहिए। उस वक्त पटना के डीजीपी नियाज अहमद थे, वो अपनी तरफ से भी जाँच करते हैं, लेकिन उस जाँच में कुछ नहीं निकलता। वो एक तरह से इस आरोप को नकार ही देते हैं, क्योंकि BIHAR POLICE ईमानदारी से काम नहीं करना चाहती थी, क्योंकि तब सत्ता में जो सरकार थी उस सरकार के एक विधायक के बेटे के ऊपर ये सारे इल्जाम थे और साथ में उस विधायक के ऊपर भी इल्जाम थे कि उनकी मौजूदगी में ये सब कुछ हुआ और मां खामोश रही और मां इस जुर्म में बराबर की शरीक है। पटना POLICE ने भी कुछ नहीं किया, गवर्नर के पास लेटर गया, तब भी कुछ नहीं हुआ। ये मामला पहली बार तब फिर तूल पकड़ा जब उस वक्त Bihar में अपोजिशन के लीडर थे सुशील कुमार मोदी, जो अभी भी Bihar के शायद उप मुख्यमंत्री हैं, बड़े नेता हैं, कद्दावर नेता हैं। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुंदर सिंह भंडारी को लिखे उस लेटर, उस शिकायत के बारे में जानकारी दी जो बीबी विश्वास और CHAMPA BISWAS ने लिखा था, जिसमें एक विधायक के बेटे पर लगातार दो साल तक RAPE करने का इल्जाम था। जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके बाद ये खबर मीडिया में आई, उसके बाद ये फ्रंट पेज पे खबर आई। पहली बार लगा कि ये कौन सा जंगल राज है जहाँ पे एक IAS अफसर का परिवार भी महफूज नहीं है। और वैसे भी बहुत सारे ऐसे कांड हो चुके थे Bihar में, जंगल राज का उस वक्त खिताब भी मिला था, हर तरफ कानून व्यवस्था चौपट थी। तो उसमें एक IAS अफसर भी अगर अपने आप को सुरक्षित ना महसूस करे तो फिर कौन सा समाज है, कैसा समाज है जहाँ इंसान बच सके।
इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मामले ने तूल पकड़ा। उसके बाद इस मामले की जांच हुई, जो फिर बयान दिया गया। चंपा विश्वास ने अपने बयान में बताया कि जब उन्नीस सौ पंचानवे में वो पटना के बेली रोड के सरकारी क्वार्टर में पहुंची तो उनके पड़ोस में हेमलता यादव का क्वार्टर था और उनका बेटा था 27 साल का। उस वक्त चंपा विश्वास की उम्र थी 30 साल और मृत्युंजय की उम्र थी 27 साल। और मृत्युंजय जो है वो ऑलरेडी हिंदू कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी में वहां का स्टूडेंट, पढ़ने लिखने वाला। तो उन्होंने कहा कि बात सात सितंबर उन्नीस सौ सेवेंथ सितंबर 1995 की है, जब एक दिन अचानक हेमलता यादव घर में मौजूद थी और दो और लोग आए और उनको हेमलता यादव के उन्होंने कहा कि उनके नौकर की कुछ तबीयत खराब है, आ जाओ। तो चंपा विश्वास उनके घर जाती हैं। वहां पे कुछ लोग, जो दो लोग और मौजूद थे और उसमें कुछ नेता भी थे, वो चंपा विश्वास को एक कमरे के अंदर ले जाती हैं। उस कमरे में मृत्युंजय पहले से था, बाहर से ये लोग दरवाजा बंद कर देते हैं। चंपा घबरा जाती है, दरवाजा पीटती हैं, कुछ खुलता नहीं है। मृत्युंजय उसके बाद उनके साथ रेप करता है। कुछ वक्त के बाद जब वो कमरे से बाहर आती हैं, रो रही होती है, तब हेमलता यादव उन्हें धमकी देती है कि ये बात अपने पति या किसी और को मत कहना, वरना पूरे खानदान को मार दिया जाएगा और तुम्हारी नंगी तस्वीरें भी ले ली गई हैं, बदनाम कर दिया जाएगा। शर्म और इज्जत के मारे चंपा विश्वास खामोश रहती हैं, लेकिन यही खामोशी इस जुर्म को एक तरह से फिर आगे बढ़ाता है। इसके बाद जब तब मृत्युंजय घर में जब भी देखता चंपा अकेली है, वो पहुंच जाता और उसके बाद जबरदस्ती करता। कई बार वो अपने साथ कैमरे लेकर आता और तस्वीरें खींचता और उनके दम पर वो फिर ब्लैकमेल करता। एक बार हेमलता भी आई यादव, मृत्युंजय यादव के साथ, और उस दिन जो उनका बयान है उसमें यह कहा गया कि मृत्युंजय ने यह कहा कि वो चंपा विश्वास से शादी करना चाहता है, वो प्यार करता है। हेमलता यादव ने कहा कि हमारा बेटा स्मार्ट है, पढ़े लिखा है, मैं भी चेयरमैन हूं, कल को मंत्री बनूंगी, तुमको भी किसी बोर्ड वोर्ड का चेयरमैन बना देंगे, तुम शादी कर लो, और तुम्हारा पति अब बुजुर्ग है, बूढ़ा है, तुमसे उम्र में बड़ा है। और फिर धमकाया भी। चंपा विश्वास मानी नहीं, लेकिन इसके बाद यह सिलसिला जारी रहा। एक बार बीबी विश्वास की मां कोलकाता से पटना पहुंची। घर में बच्चे और बाकी बीबी विश्वास सब लेकर बाहर गए हुए थे। मृत्युंजय घर में घुसता है और उनकी मां के साथ बदतमीजी करता है। फिर उनकी एक भतीजी आई कल्याणी, उसके साथ भी रेप करता है। घर में दो काम करने वाली मेड थी, उनके साथ भी रेप करता है। ये सिलसिला चलता रहता है।
कुछ वक्त के बाद बीबी विश्वास को भी ये सारी चीजें पता चल जाती हैं। फिर वो अपने जानकारों को ये बताते हैं पुलिस महकमे में कि ऐसे ऐसे कार्रवाई करनी है। इधर धमकियां लगातार मिल रही थी। उन्हें सलाह दिया जाता है कि आप खामोश रहें, किन लोगों के आप मुंह लग रहे हैं, कुछ भी कर सकते हैं। उधर बीबी विश्वास की मां अपने बेटे और बहू से कह रही थी कि वहां रहना ठीक नहीं है, तुम नौकरी छोड़ दो, कोलकाता आ जाओ, यहीं शिफ्ट हो जाओ। लेकिन नौकरी भी थी, खामोश रहे और ये सिलसिला चलता रहा। पंचानवे से लेकर संतानवे तक दो साल लगातार CHAMPA BISWAS शिकार रही मृत्युंजय यादव के। इसके बाद जब गवर्नर के पास ये बात गई, फिर मामला है खुला, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद दर्ज हुआ, जांच हुई। इस जांच के बाद 1997 में जब प्रेशर पड़ा तो मृत्युंजय यादव को गिरफ्तार कर लिया गया, पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। लेकिन उसकी गिरफ्तारी के बाद हेमलता यादव गायब हो गई। हालांकि उस वक्त विधानसभा में भी ये मामला उठा और विधानसभा के जो स्पीकर थे उन्होंने विधानसभा में ये कहा कि मैं हेमलता यादव के परिवार को पर्सनली जानता हूं और मृत्युंजय जैसा लड़का ऐसा कोई काम नहीं कर सकता है। मतलब आप विधानसभा में नेता तक क्लीन चिट दे रहे थे एक RAPIST को। ये मामला भी तूल पकड़ा। खैर, तमाम दबाव के बाद जब प्रेशर चारों, चारों तरफ से पड़ा, मामला खुल गया, मीडिया में आ गया, तो मजबूरन सरकार को हरी झंडी देनी पड़ी और मृत्युंजय को गिरफ्तार कर लिया गया। पर हेमलता भाग गई, क्योंकि अब उनके खिलाफ भी मुकदमा वही था, धाराएं वही थी। दो महीने तक वो भागी रही, पुलिस उन्हें ढूंढती रही और आखिरकार दो महीने बाद हेमलता यादव ने भी सरेंडर कर दिया। करीब पांच साल तक जेल में रहा मृत्युंजय। पांच साल के बाद उसे जमानत मिल गई, बाहर आ गया। हेमलता यादव भी तीन साल से ज्यादा जेल में रही, फिर बेल पे बाहर आ गई। मुकदमा चलता रहा। 2002 में पटना की लोअर कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और इस फैसले में मृत्युंजय को CHAMPA BISWAS के RAPE के लिए गुनहगार ठहराया और 10 साल कड़ी सजा का ऐलान किया मृत्युंजय के लिए। इस गुनाह में शामिल होने के लिए मृत्युंजय की मां हेमलता यादव को अदालत ने 3 साल की सजा सुनाई 2002 में। लेकिन उस वक्त तक हेमलता यादव 3 साल से ज्यादा की सजा ऑलरेडी जेल में काट चुकी थी, उसके बाद बेल पे बाहर आई थी, इसलिए फिर उन्हें आगे जा, जेल जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि जब फैसला आया तब तक वो 3 साल की सजा काट चुकी थी और अदालत ने 3 साल की ही सजा सुनाई थी। 10 साल की सजा मृत्युंजय को मिला।
इसके बाद इस फैसले को मृत्युंजय ने हाई कोर्ट में चैलेंज किया। आठ साल बीते, इन आठ सालों में मृत्युंजय फिर जमानत पे बाहर रहा। 2010 में पटना हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और पटना हाईकोर्ट ने लोअर कोर्ट के फैसले को पलट दिया और मृत्युंजय कुमार को बरी कर दिया। निचली अदालत ने 10 साल की सजा सुनाई थी, ऊपरी अदालत ने सीधे सीधे बरी कर दिया। दलील क्या दी गई? दलील ये दी गई कि दो साल तक लगातार RAPE होता रहा। उसमें कई ऐसे लूपहोल्स हैं जो CHAMPA BISWAS के खिलाफ जा रहे हैं कि दो साल तक वो खामोश रही, उनके पति एक IAS अफसर थे, इतने ताकतवर थे, क्यों जमाने के सामने ये बातें नहीं रखी गई? क्यों उन्होंने गर्भपात कराया? क्यों उन्होंने नसबंदी कराई? उनके परिवार की बाकी एक एक कर महिलाओं के ऊपर ये जुल्म ढाते रहे, तब भी वो खामोश क्यों रही? और जो डिफेंस के वकील हैं उन्होंने तर्क ये दिया कि दरअसल CHAMPA BISWAS और मृत्युंजय के बीच एक प्रेम संबंध था और यही वजह है कि ये दो साल तक चला, लेकिन उसके बाद CHAMPA BISWAS मृत्युंजय से शादी के लिए अड़ गई और इसीलिए जब मृत्युंजय ने मना किया तो उन्होंने ये इल्जाम लगाकर इस परिवार को बदनाम करने की कोशिश की। गवाह और सबूत जिस तरीके से एक इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को देनी चाहिए थी वो दे नहीं पाए। जो सरकारी वकील थे जिसको जिस तरीके से केस को कोर्ट में रखना चाहिए वो रख नहीं पाए। नतीजा ये हुआ कि एक IAS अफसर का परिवार जो एक नेता के बेटे के हाथों दो साल तक लुटता नुचता रहा, उसे देश के कानून ने बरी कर दिया। इस केस के दौरान कंप्लेन के बाद बहुत सारी धमकियाँ मिल रही थी, तो बीबी विश्वास और CHAMPA BISWAS पटना छोड़कर दिल्ली आ गए, दिल्ली में रहने लगे। एक और दलील ये दी गई सरकारी वकील की तरफ से, हेमलता यादव की तरफ से भी, कि ये सारे इल्जाम इसलिए लगाए थे बीबी विश्वास ने क्योंकि जब वो समाज कल्याण बोर्ड में सचिव थे और उस बोर्ड की चेयरमैन हेमलता यादव थी, तब उन्होंने कई अनियमित छुट्टियाँ ली थी गलत तरीके से और उसकी जाँच चल रही थी और उस जाँच से बचने के लिए उन्होंने ये इल्जाम लगाकर दबाव डालने की कोशिश की। दूसरा इल्जाम ये लगाया गया कि जब वो समाज कल्याण बोर्ड के चेयरमैन थे तो करीब 500 ऐसी नौकरी की भर्तियाँ हुई थी जिसमें घोटाले हुए थे। उस घोटाले के लिए उनके खिलाफ जाँच चल रही थी और उस जाँच की वजह से उन्होंने ये इल्जाम लगाया। तो दोनों तरफ से इल्जाम, दोनों तरफ से आरोप प्रत्यारोप होते रहे। परिवार डर के मारे पटना छोड़ चुका था, दिल्ली आया। इसके बाद चूँकि फिर Bihar और झारखंड अलग हो गया तो बीबी विश्वास को झारखंड कैडर मिला। वो 2000 में ही झारखंड चले गए, वहाँ पे कुछ वक्त रहे, बाद में उनकी मौत हो गई।
CHAMPA BISWAS ने पटना छोड़ा, दिल्ली छोड़ा, फिर झारखंड गई। उसके बाद उन्होंने झारखंड छोड़ दिया और अब वो कोलकाता में बहुत ही गुमनाम जिंदगी गुजार रही हैं। इस अफसोस और इस गिले के साथ कि एक ताकतवर शख्स, एक इतने बड़े अफसर की पत्नी होते हुए वो अपनी असमत, अपनी आबरू को नहीं बचा पाई और एक नेता और उसका परिवार उन्हें कुचलता रहा और एक नेता के बेटे ने अपनी ताकत के बलबूते पर न सिर्फ उन्हें रौंदा बल्कि कानून की जंग में भी वो जीत कर निकल गया। Bihar में ऐसे बहुत सारे कांड हुए हैं, बॉबी कांड हो, शिल्पी जया कांड हो। लेकिन एक चीज और है कि अब थोड़ी सी एक तब्दीली आई है कि अदालतें अब सख्त हैं, कई बार सजा सख्त मिलती है। वरना कुछ वक्त पहले के ऐसे कुछ किस्से मैं याद करके आपको सुनाऊँगा जिसमें बहुत बड़े-बड़े जुर्म हुए, लेकिन अदालतों ने उस जुर्म की उतनी कड़ी सजा दी ही नहीं। जैसे अभी मैंने हाल में आपको कहानी सुनाया था लक्ष्मणपुर बाथे का, जहाँ अट्ठावन लोगों को मार डाला गया। अट्ठावन लोगों में से जब जो उनके गुनहगार थे, एक गाँव में अट्ठावन लोगों की मौत, आप समझिए कि कितनी बड़ी VAARDAT है ये। उसके बाद मुकदमा चलता है, सोलह लोगों को फांसी की सजा होती है, दस को उम्र कैद की सजा होती है और ऊपरी अदालत सभी को बरी कर देती है। सवाल है कि यहाँ पे जिम्मेदार कौन है? अदालत है, एजेंसी है, या वो है जो POLICE जो अपने केस को तफ्तीश करती है, जिसके केस की बुनियाद पर मुकदमा लड़ा जाता है, कौन है? ये सोच से परे की चीज है कि एक पूरे गाँव में अट्ठावन लोगों का कत्ल, कत्लेआम, सोलह को एक अदालत फांसी दे रही है और वहीं ऊपर जाते ही दूसरी अदालत उन सोलह के सोलह लोगों को सीधे बरी करके आजाद कर रही है। तो ऐसे बहुत सारे केस हैं जिसमें संगीन जुर्म के लिए भी कड़ी सजा नहीं मिल पाई। तो क्या POLICE की लापरवाही इसके लिए जिम्मेदार है? POLICE अपनी तफ्तीश, अपनी इन्वेस्टिगेशन ईमानदारी और सही से नहीं करती, इसलिए केस मजबूत तरीके से कोर्ट में नहीं रखा जाता है? या फिर अदालतों में जो पूरा जुडिशियल सिस्टम है उसमें बदलाव की जरूरत है? CHAMPA BISWAS कांड और कहानी भी कहीं ना कहीं यही सवाल खड़े करती है कि एक अदालत दस साल की सजा सुनाती है, ऊपरी अदालत सीधे सीधे बरी कर देती है और एक महिला जो तमाम जुल्म ढहती है, जिसका परिवार उजड़ गया, जिसकी आबरू चली गई, उसे आखिर में कुछ नहीं मिलता और वो अब एक गुमनामी की जिंदगी जी रही है। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हैं जो वाकई झकझोरते हैं, सोचने पर मजबूर करते हैं, सवाल खड़े करते हैं हमारी अपनी पूरी समाज और सिस्टम पर, लेकिन हल और नतीजा कुछ नहीं निकलता। तो आज की कहानी में इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.